नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम News Room. आपके साथ मैं हूं हर्षिता। आइए रुक करते हैं मध्य प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर। CM Shivraj singhchouhan ने मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा कि सरकार बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना शुरू कर रही है। उन्होंने बताया कि कैबिनेट ने इस योजना को मंजूरी भी दे दी है और इसकी शुरुआत 7 जून से होगी। इस योजना के अंतर्गत 12वीं पास, आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के युवा पात्र होंगे। काम सीखने के बदले प्रदेश सरकार युवाओं को स्टाइपेंड देगी। इस योजना के तहत 700 कार्यों की स्वीकृति दी गई है, जिनमें engineering, electronics, mechanical, civil, management, hotel management, tourism, travel, अस्पताल, रेलवे, आईटीआई, सॉफ्टवेयर, बैंकिंग, बीमा, लेखा, चार्टेड अकाउंटेंट, अन्य वित्तीय सेवाओं सहित कई और काम सिखाए जाएंगे और ये काम सीखने के दौरान युवाओं को स्टाइपेंड दिया जाएगा। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने बुधवार तड़के मध्य प्रदेश समेत हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में दबिश दी है। एजेंसी आतंकवाद, नारकोटिक्स तस्करी, गैंगस्टर के मामलों में छापेमारी कर रही है। देश भर में 100 से अधिक स्थानों पर एनआईए सर्च कर रही है। मध्य प्रदेश में दो जगह भिंड और barwani जिले में जांच एजेंसी पहुंची है। भिंड एसपी मनीष खत्री ने बताया कि एंडोरी थाना इलाके के शेरपुरा गांव में एनआईए टीम जितेंद्र सिंह से पूछताछ करने पहुंची है। टीम को पता लगा है कि बैंक खाते में इतना पैसा कहां से आया है और क्यों आया है। वहीं barwani के बरला थाना इलाके के उमैठी गांव में भी रेड पड़ी है। जांच एजेंसी को यहां से खालिस्तानियों, नक्सलियों और आतंकियों को हथियार सप्लाई करने का इनपुट मिला था। एनआईए की तरफ से ये छापेमारी पिछले साल दर्ज किए गए तीन अलग-अलग मामलों के सिलसिले में की जा रही है। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan कैबिनेट मंत्रियों के साथ मंगलवार शाम करीब 8 बजे लव जिहाद और आतंकवाद पर बनी फिल्म द केरला स्टोरी देखने पहुंचे। भोपाल के अशोका लेक व्यू कैंपस में बने ओपन थिएटर में सीएम ने मंत्रियों के साथ ये फिल्म देखी है। सीएम चौहान की पत्नी साधना सिंह और अन्य मंत्रियों के परिजन भी साथ आए हुए थे। इस दौरान द केरला स्टोरी की अभिनेत्री अदा शर्मा और प्रोड्यूसर डायरेक्टर विपुल शाह भी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan ने कहा, द केरला स्टोरी की पूरी टीम के साथ मैं अपनी टीम को लेकर फिल्म देखने आया हूं। इस फिल्म को सभी को देखना चाहिए। झूठे प्रेम के जाल में फंसकर हमारी बेटियां अंधेरी दुनिया में चली जाती हैं, जिससे उनकी जिंदगी नर्क बन जाती है। देश विरोधी कृत्यों में उन्हें फंसा दिया जाता है। यह बहुत ही उद्देश्यपूर्ण फिल्म है। बात करेंगे अगली खबर के बारे में, जहां मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया है। योजना के तहत अब तक महिला एवं बाल विकास विभाग को 6000 से ज्यादा आपत्तियां ऑनलाइन प्राप्त हुई हैं। हालांकि ऑफलाइन आपत्तियों को जोड़ेंगे तो यह आंकड़ा और भी बढ़ जाएगा। 15 मई को आपत्तियां दर्ज कराने की आखिरी तारीख थी। अब 30 मई तक इन आपत्तियों का निराकरण किया जाएगा और फिर 31 मई को फाइनल लिस्ट जारी होगी और 10 जून को राज्य सरकार द्वारा बहनों के खाते में राशि डाली जाएगी। इसके बाद हर माह 10 तारीख को ही राशि खातों में पहुंचेगी। बता दें 30 अप्रैल तक 1 करोड़ 25 लाख से ज्यादा बहनों के पंजीयन कराए गए हैं।
बात करेंगे मध्य प्रदेश के मौसम की, जहां नौ तपा की शुरुआत 25 मई से होगी। इससे पहले मध्य प्रदेश में बारिश आंधी का दौर भी शुरू हो गया है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के साथ ही लोकल सिस्टम भी एक्टिव हो रहा है। मौजूदा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस 20 मई तक एक्टिव रहेगा, जबकि 23 से 25 मई के बीच फिर एक सिस्टम एक्टिव हो रहा है। इसके बाद भी प्रदेश भर में मौसम बदलेगा। इस कारण नौ तपा के 9 में से कुछ दिन जरूर भीग सकते हैं। एमपी मौसम विभाग के मुताबिक आज बुधवार को gwalior, चंबल, सागर, भोपाल, नर्मदापुरम, जबलपुर, उज्जैन संभाग के कई जिलों में गरज चमक के साथ वर्षा भी हो सकती है। तीन से चार दिन तक ऐसा ही मौसम बने रहने की संभावना है। एमपी में 17 जून तक मानसून दस्तक दे सकता है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही ताजा तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए MP News के साथ।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।